साथियों, सरकार के काम करने के तरीके में एक और बड़ा बढ़लाव हम ये लेकर आये हैं हमारी सरकार ने सामान्य मानवी के जीवन में बढ़लाव के लिए न सिर्व योजनाय शुरू की, बल्कि उन्हें अंजाम तक पहुँचाया बरना दसकों तक हमने ऐसी सरकारों को भी देखा था जो योजना शुरू तो कर देती थी, लेकिन वो पूरी कब होगी ये कोई नहीं जानता था बड़ी बड़ी परियोजनाय देश में दसकों से लटकी हुई थी इसलिए बाजपा सरकार ने स्कील, स्केल, स्पीड को अपने काम करने का एक आधार बनाया यानि काम ऐसा हो, जो तेज गती से हो, बहुत बड़े पहमाने पर हो, और पूरी कुसलता से किया जाए बाई और बेहनों, आज इसी का परणाब है, हर रोज ये आँकड़े सुनकर के अनेकों को अस्चेरे होगा मैं आज एक दिन के काम का हिसाब देता हूँ, और जब सावर्या सेट के चरणों में बैठा हूँ तो उसमें पाई पाई के हिसाब का महत्वा होता है, पलपल के हिसाब का महत्वा होता है, तभी तो सावर्या सेट की याद आती है अर इसलिए इसलिए मैं भी हर शाम हर दिन का हिसाब ले करके सोता हूँ पूरे देश का हिसाब ले करके सोता हूँ बाई और इसलिए मैं आज चितोड की धर्ती से एक दिन में क्या कर रहा हूँ इसका हिसाब देना चाहता हूँ यह मैं शिरब एक दिन के सारे आंकड़े बताने वाला हूँ आज पांच चाल में क्या किया आप जोड़ देना आपको अस्चर यह होगा और पल भर के लिए आप सोचिए कि आप एक दिन में कितना काम करते हैं आपको पता चलेगा काम कैसे हो रहा है हर रोज प्रदान मंत्री उज्वला योजना के तहट लगबाग सत्तर हजार बहन बेटियों को मुप्त गैस कनेक्शन मिल रहा है ये मैं हर दिन की बात कर रहा हूँ हर रोज सवबाग योजना के तहट लगबाग पचास हजार गरों को बिजली कनेक्शन दिया जा रहा है हर रोज जंदन योजना के तहट दो लाग से जादा गरीबों के बैंक एकाउंट खोलने का मारा रेट रहा था हर रोज मुद्रा योजना के तहट एक लाग से अधिक उद्यमियों को बिना बैंक गारंटी लोन दिये गए हैं हर रोज प्रदान मत्री आवाज योजना के तहट ग्यारा हजार से अधिक गर बन रहे हैं और उसकी चाबी सौपी जा रही है हर रोज स्वच्छ भारत मिशन के तहट साथ हजार से अधिक सोचालयों का निर्मान हो रहा है हर रोज करीब एक लाग तीस हजार किसानों को सौइल हेल कार दिये गए हैं हर रोज आईश्यमान भारत योजना के तहट नव से दस हजार से अधिक लोग का मुपत इलाज हो रहा है हर रोज प्रधान मंत्री सुरक्षा भीमा योजना से करीब करीब एक लाग पांच हजार लोगों को लाब मिल रहा है